Hello friends, welcome back to my YouTube channel. Friends, अगर Fully Automatic washing machine है Samsung की और वहाँ पे क्या है फोर ई Error code हो रहा है, या फिर आपके सामने जो Washing machine है Fully Automatic और वहाँ पे डी ई Error code हो रहा है, तो मैं आपको दो Error code बिल्कुल आसान तरीके से आपको समझाऊंगा जिससे कि आपकी समझ में आ जाए। फोर ई डी ई ये दोनों Error code अगर शो होते हैं Samsung की Fully Automatic washing machine, तो वहाँ पे क्या फॉल्ट होती है, वहाँ आप स्टेप बाय स्टेप इसको कैसे चेकआउट कर सकते हैं। तो अभी आपके सामने जो हो रहा है फोर ई Error code हो रहा है वो आप देख रहे हैं। तो इसमें क्या फॉल्ट होता है, तो सबसे पहले आपको चेकआउट करना है कि आपका जो डिटर्जेंट बॉक्स होता है वहाँ पे क्या होता है, छोटे छोटे होल होते हैं, वहाँ पे क्या होता है, वहाँ पे जो सॉल्ट होता है, सर्फ होता है, वहाँ पे जम जाता है। इसी वजह से वहाँ से पानी ब्लॉकेज होता है और पानी बहुत ज़्यादा स्लोली वहाँ पे गिरता है। तो इससे क्या होता है, एक तो कभी-कभी ऐसा होता है सारे होल ब्लॉक हो जाते हैं, इसी वजह से ये पानी नहीं आ पाता है इस तरफ मशीन के अंदर, तो इस वजह से भी फोर ई Error code शो होता है। फिर उसके बाद आपको चेकआउट करना है कि आपका जो बॉक्स है उसको आप नीट एंड क्लीन कर दें। अगर ये दिक्कत है, ब्लॉकेज की दिक्कत है, तो वहाँ पे क्या करें, आप अच्छे से प्रॉपर तरीके से उसको नीट एंड क्लीन कर दें। उसके बाद आप इस तरीके से जैसे निकाल लें वैसे ही उसको आप फिट कर सकते हैं, कोई ज़्यादा टफ नहीं है ये। सेकंड में आपको चेकआउट करना है कि आपका जो Inlet valve होता है वहाँ पे क्या होता है, एक फ़िल्टर लगा होता है जो आप देख रहे हैं इस समय। ये फ़िल्टर क्या होता है, बहुत ज़्यादा डस्टी हो जाता है, तो इसी वजह से वहाँ से पानी प्रॉपर तरीके से अंदर नहीं आ पाता है इसकी मशीन में। तो ये जो होता है, आप इस फिल्टर को नीट एंड क्लीन करते हैं अच्छे से। इसमें क्या होता है, जो आपका टैंक होता है, टैंक में बहुत ज़्यादा काई वगैरह होती है, जंग आ जाता है, इसी वजह से पानी की वजह से यहाँ पे जो फिल्टर होता है इसमें गंदगी बहुत ज़्यादा जमा हो जाती है। तो ये जो फिल्टर आप निकाल के इसको अच्छे से नीट एंड क्लीन कर दें, उसके बाद इसको आप दोबारा लगा दें। तो इस तरीके से आप ये दोनों चीज़ चेकआउट करेंगे, उसके बाद ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। उसके बाद आपको चेकआउट करना है कि आपका जो Inlet valve है वहाँ पे क्या होता है, अगर आपकी नॉन इन्वर्टर Washing machine तो वहाँ पे क्या है 220 वोल्ट एसी आना चाहिए। अगर आपकी इन्वर्टर मॉडल Washing machine तो वहाँ पे क्या है बारह डी सी वोल्ट पे वर्क करता है ये Inlet valve, या फिर पंद्रह डी सी वोल्ट पे वर्क करता है। वहाँ पे क्या है, कंपनी मेंशन करके देती है स्टिकर पे, वहाँ पे लिखा होता है, तो आप उस तरीके से वहाँ पे देख सकते हैं कि डी सी पे या ए सी पे। फिलहाल जो नॉन इन्वर्टर होती है वो 220 वोल्ट पे चलता है, और जो इन्वर्टर मॉडल Washing machine होती है वहाँ पे बारह या पंद्रह डी सी वोल्ट पे ये Inlet valve चलता है। अगर आपकी पीसीबी सप्लाई आउट कर रही है, 220 सप्लाई आ रही है, 220 से 230 वोल्ट यहाँ पर एसी आ रहे हैं, तो इस कंडीशन में क्या होगा, आपकी जो पीसीबी वो ओके, कोई दिक्कत नहीं है। तो उसके बाद भी अगर पानी अंदर नहीं जा रहा है Washing machine में तो आपका जो Inlet valve है वो ख़राब है, तो आप उसको रिप्लेस कर दें, उसके बाद ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। और Inlet valve की एक मैंने वीडियो कंप्लीट आपको कैसे Repair करेंगे, कैसे आप उसको ओपन कर सकते हैं, अगर वो बहुत ज़्यादा डस्टी है तो आप उसको कैसे ठीक कर सकते हैं, कंप्लीट मैंने टेस्टिंग उसमें बता दी, तो आप वीडियो लिस्ट में जाके वो वीडियो ज़रूर देख लें। उससे क्या होगा, आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट होगा कि आप उसको कैसे प्रॉपर तरीके से चेकआउट कर सकते हैं। तो फिलहाल यहाँ पे क्या है, अगर आपका Inlet valve प्रॉपर तरीके से वर्क नहीं कर रहा है तो आप उसको रिप्लेस कर दें, आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। जो फोर ई Error code हो रहा है वो नहीं होगा फिर।
उसके बाद सब कुछ ठीक है, उसके बाद भी अगर Inlet valve आपका ठीक है और सब कुछ जो आपने चेकआउट किया, जो मैंने आपको बताया वो सब कुछ ठीक है, उसके बाद भी वहाँ पे क्या है, यही दिक्कत आ रही है, फोर ई Error code हो रहा है, तो आपको क्या है Pressure switch जो होता है उसको चेकआउट कर लेना चाहिए। सबसे पहले आपको चेक करना है कि आपका जो पीसीबी सप्लाई आउट करना चाहिए। यहाँ पे क्या होता है, आपकी Fully Automatic washing machine कोई सी भी हो, कैसी भी कंपनी हो, चाहे Samsung हो, एलजी हो, वर्लपूल हो, कोई भी कंपनी हो, तो ये जो Pressure switch वर्क करता है वो फाइव डी सी वोल्ट पे वर्क करता है, चाहे आपकी इन्वर्टर मॉडल हो या फिर नॉन इन्वर्टर हो, बट ये जो Pressure switch होता है वो फाइव डी सी वोल्ट पे रन करता है। तो आप एक नो बीच में रखेंगे, जब मीटर को मीटर लेंगे, मीट, मल्टीमीटर लेके उसके बाद डी सी वोल्ट पे सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद क्या है, मशीन को ऑन करेंगे। मशीन ऑन करने के बाद एक नो बीच में रखेंगे, एक साइड से रखेंगे, तो वहाँ पे क्या है two point five D C volt show होना चाहिए। तो इसी तरीके से दूसरी साइड रखेंगे और एक बीच में रखेंगे नोब, तो वहाँ पे भी 2.5 वोल्ट डीसी शो होना चाहिए। अगर इस तरीके से वोल्टेज आउट कर रही है पीसीबी तो आपकी पीसीबी ओके, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद क्या होता है, ये जो Pressure switch होता है वहाँ पे क्या बहुत ज़्यादा कार्बन हो जाता है। ज़्यादातर ऐसा होता है कि इसमें कार्बन बहुत ज़्यादा जमा हो जाता है, इसी वजह से कि सप्लाई जो पीसीबी आउट करती है फिर उसके बाद ये सेंस नहीं कर पाता है, क्योंकि डीसी वोल्ट क्या होता है, अगर थोड़ा बहुत भी कार्बन होगा तो वो प्रॉपर तरीके से वर्क नहीं कर पाएगा। तो आप क्या करें, उसको कार्बन को अच्छे से पेट्रोल वगैरह से साफ़ कर दें, नीट एंड क्लीन करके। उसके बाद क्या है, अच्छे से साफ़ करके ये रेगमाल से साफ़ कर सकते हैं। उसके बाद आप जैक को भी अच्छे से साफ़ कर दें, जिससे कि वहाँ पे कार्बन बिल्कुल नहीं होना चाहिए। अगर कार्बन होगा तो वो काम नहीं करे, तो कार्बन को अच्छे से साफ़ करके उसके बाद उसमें अटैच कर दें। क्योंकि Pressure switch क्या होता है, उसमें वाटर लेवल जो होता है उसको सेंस करता है। अगर वो सेंस नहीं करेगा तो वहाँ पे फोर ई Error code शो होगा। तो आप इस तरीके से इसको चेकआउट कर सकते हैं। उसके बाद आपको देख लेना कि आपका जो ड्रम होता है, ड्रम में अगर पाइप कट मतलब कट हो गया है तो इस वजह से वहाँ से पानी आउट होगा, जो आप देख रहे हैं अभी। जो Pressure switch से पाइप जो होता है नीचे ड्रम में अटैच होता है, तो इस पाइप को अगर कट गया तो आप इसको भी देख लें कि चूहे वगैरह काट देते हैं, कभी ऐसा होता है, तो इसी वजह से दिक्कत आती है। तो यहाँ पे कि आपका पानी बराबर आउट होता रहेगा और यहाँ पे क्या होगा, आपका Pressure switch जो होगा वाटर लेवल को सेंस नहीं कर पाएगा। तो इस पाइप को आप जो है पाइप रिप्लेस कर दें, उसके बाद ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। उसके बाद आपको देखना है कि आपका Pressure switch है, अगर पाइप भी ठीक है, उसके बाद वोल्टेज भी ठीक है और वहाँ पे क्या है कार्बन भी नहीं है, उसके बाद भी ये दिक्कत आ रही है, फोर ई Error code शो हो रहा है, तो आप क्या करें, Pressure switch जो होगा उसको रिप्लेस कर दें, आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। उसके बाद भी अगर ये सब कुछ ठीक है, उसके बाद आपको चेकआउट करना है कि आपका जो नीचे ड्रेन कॉक होती है, ड्रेन सील होती है, जहाँ से पानी जब हम मतलब स्पिन करते हैं उससे पहले पानी आउट करता है, ड्रेन सील। तो यहाँ पे क्या होगा, कभी-कभी ऐसा होता है कॉइन वगैरह फंस जाते हैं, इसी वजह से ये दिक्कत आती है कि पानी सारा निकलता रहता है और वाटर लेवल जो होता है, Pressure switch जो होता है वो सेंस नहीं कर पाता है वाटर लेवल को। तो आप देख लें कि अगर यहाँ पे डस्ट ही है बहुत ज़्यादा, मतलब ये सील कट गई इसकी, तो इसको आप रिप्लेस करते हैं। क्योंकि कभी-कभी ऐसा होता है जब आप कपड़े उसमें वॉश करते हैं तो हल्का हल्का पानी निकलता रहता है बाहर, मतलब पानी आउट होता रहता है। तो आप इसको भी देख लें कि पानी बिल्कुल ही निकलना नहीं चाहिए, जब आप स्पिन करें उसी समय पानी आउट होना चाहिए सारा। अगर आप कपड़े वॉश कर रहे हैं उस कंडीशन में वहाँ पे मशीन से पानी आउट हो रहा है, तो इस कंडीशन में आपका जो वाटर लेवल है वो सेंस नहीं कर पाएगा Pressure switch और ये फोर ई का Error code शो होगा। तो आप स्टेप बाय स्टेप ये सारी चीज़ चेकआउट कर लेंगे, उसके बाद ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अब बात करते हैं नेक्स्ट Error code की, जो है डी ई।
अगर D E error code show हो रहा है तो वहाँ पे क्या है, आपको देख लेना है कि आपका जो जो वहाँ पे बैक साइड डोर होता है, डोर, तो उसको दो थिम्बल लगे होते हैं। ये क्या होता है, अगर इसमें कार्बन बहुत ज़्यादा होता है तो इस वजह से भी ये काम नहीं कर पाता, या फिर इसके जो वायर वगैरह कट जाते हैं, चूहे वगैरह काट देते हैं, तब ये दिक्कत आती है। तो इसमें क्या होगा, आप पहले जो थिम्बल लगे होते हैं इनमें कार्बन अगर है तो आप उसको साफ़ कर दें। उसके बाद क्या करें, जो Door lock है इसको मीटर ले मीटर को क्वान्टिटी की रेंज पे सेट करें। उसके बाद आप इसको क्वान्टिटी की रेंज से मतलब सेलेक्ट करके उसके बाद चेकआउट कर सकते हैं। अगर अलार्म का साउंड आ रहा है तो आपका जो Door lock है वो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। कभी कभी ये होता है, ये Door lock जो होता है इसके अंदर बहुत ज़्यादा पत, मतलब पत्ती लगी हुई है, इसमें बहुत ज़्यादा कार्बन होता है, इसी वजह से ये दिक्कत आती है। तो आप इसको ओपन करके भी ठीक कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। या फिर आपका Door lock जो है टूट जाता है कहीं से, तो इस वजह से भी ये दिक्कत आती है कि वहाँ पर जो Door lock होता है प्रॉपर तरीके से वर्क नहीं कर पाता और D E error code show होता है। तो आप क्या है, वायरिंग चेक कर लें, थिम्बल चेक कर लें, कार्बन है कार्बन चेक कर लें। अगर वहाँ के अंदर पत्तियों में कार्बन है तो आप खोल के भी इसको ठीक कर सकते हैं। अगर टूट गया है तो आप उसको रिप्लेस कर दें, आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, ये इन्फॉर्मेशन कैसी लगी, अगर अच्छी लगी वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पर न्यू विजिट किया चैनल को सब्सक्राइब कर दो। Thank you for watching.